नमस्कार किसान्द भाईयो मैं भरत क्यालो ताप सबका हर्दिक स्वागत करता हूँ अपने फैबरिटी टुप चैनल ओल इंडिया पोटेटो फार्मस में किसान्द भाईयो आज 24 जून 2023 सनीवार आज देश की हर मंडियों में लगबग लगबग डबल मंडियों जैसा महोल बनता है क्योंकि आज सनीवार है और कल रविवार होगा तो रविवार को देश की ज्यादा तर मंडियों में आलो के जो मंडिया होती है उनमें छुटती रहती है तो उसकी वजह से क्या होता है कि ज और कल के लिए भी थोड़ा श्कॉप वह खरिदारी कर देते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो में हम बात करेंगे गुजरात में आलो की रेट के बारे में और देश की विभिंद मंडियों में आलो की क्या पोजीशन है और आलो की जो आवक है वह कितनी बड़ी है या कम हुई और रेट के में क्या सुधार हुआ है इसके बार में बात करेंगे तो किसान भाई यो वीडियो पूरा देखे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी तो किसान भाई चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्स्राइब कर ले और बाजीवाले नॉटिशन बेल को पॉल करके तो सबसे पहले बात करें पुखरा जालू की तो पुखरा जालू गुजरात के कोड़ों में अभी 8 रुपिय से लेके 11 रुपिया पचास वे इसाब प्रती किलो के इसाब से बिक्री हो रहा है मतलब कि 400 रुपिय से लेके 575 और एकदम बढ़िया कॉलेटी का आलू हो तो 600 600 रुपिया प्रती पिकर के इसाब से भी बिक्री हो रहा है मतलब के 650 रुपिय से लेके 950 रुपिया तक 80 किलो के еसाब से गुजरात के कोड़ों में इसके बाद बात करें सुख्याती आलू की तो सुख्याती आलू 10 रुपिय से यहाद और्ड़ों के सब्सक्राइए श्यूर्ट कोषिख को stations के यहां उसके बाद से 5 कोलंब आलो की बात करें तो क्यारा रूप्य से लेकर पर किलो के हिसाब से भी क्री वह मतलब की उस्थे किलोever कि अब स्थेर व्यूंतider बीघ्रियों हो रहा है 24 जुन 23 के दिन, उसके बाद करें बादसा आलू की, तो बादसा आलू ज्यादा तर सेड़ में कटाई करके ग्रेडिंग करके ही जाता है, तो यह जो भाव मैं बता रहा हूं, वो ग्रेडिंग वाले आलू का भाव है, तो बादसा आलू गुजरत के कोल्डों में फिलाल 12 रुपिया सवा 16 रुपिया तग भी किलो के इसका से बिक्री हो रहा है मटलब कि 625 रुपिय से लेकिछ रुपिया सवा रुपिया प्रती 50 किलो के प्रेकेट के हिसाब से बाच्छा आलो बिक्री हो रहा है अगर बिल्टी में जानना चाहे तो बिल्टी के बिक्री होता है मतलग ज़्यादातर जो अलु है बाच्छा आलो बाचा आलो से लेके बारासो रुपिया तक 80 क्यलों के हिसाब से ग्रीडिंग वाला बिक्री हो राख है यह बात धियान में रगे हुए उसके बाध करें लौकर आलो की तो लौकर Fire好q के लेके 13 और अलो तेरा और रुपया 50 परिशा क्यलों के डिक्री हो रहा है मतलब कि Посक्व पचयों के इसाप से बिक्री हो रहा है मतलब की ज़ारा सो रूपया से लेके 14 सो रूपया प्रति 80 खिलो की विल्डी के इसाप से गुजरात के गॉर्डों में अभी लौकर आलू की विक्रि हो रही है उसके बाद बाद करें एला रालू की, तो एला रालू जो सुगर वाला है वो 7 रुपिए से लेके 8 रुपिया पृति το किलो के इसाब से और जो कम सुगर वाला है मतलब कि जो टिक्की पास है वेफर पास नहीं है लेकिन टिकी में चला जाता है तो ऐसा आलू जो लेलार आलू है वो 10 रुपिय से लेके 11 रुपिया प्रति किलो के इसाब से बिक्री हो रहा है तो किसान भायों ये थे 24 जुन 2003 सनी बार के दिन गुजरत के कोड़ों में जीस रेट में आलू बीक्रा है उ कि गुजरत की मंडियों में आवक में क्या महोल बना हुआ है और मंडियों में आलू की दिमांड कैसी है तो सबसे पहले बात करें कि सुरत आलू मंडी में आवक बहुत ज़्यादा है और उसमें एक बात थास है यह है कि सुरत मंडी में हलके आलू की जो आवक है वो बहुत ज्यादा रहती है उसकी वज़े से क्या होता है कि सुरत मंडी में आलू के भाव ज्यादा बढ़ नहीं पाते मैं एक बात यहां आप सबको बताना चाहूंगा कि हर जगह से हर कोल्डों से ऐसे होता है कि जैसे पुखरा जालो हो गया या ख्याती हो गया शुख्याती हो गया या बाचसा हो गया जो हलकी क्या है तो वो सिधा क्या करते है कि सिधा सुरत मंडी में भेज देते हैं तो वहाँ क्या होता है कि मंडियों में ऐसे हलके मालों की भरमार हो जाती है और उसकी वज़े से उनके भाव डाउन हो जाता है और इन हलके मालों के भाव डाउन होने की वज़े से जो बढ़िया आलू है बढ़िया क्वालिडी के आलू है उनके भाव में भी ज्यादा उचा लेकिन एक बात अच्छी है कि मंडियों से जो लेवाली है वो अभी अच्छी है बढ़िया तो नहीं बोल सकते लेकिन तो यह थे गुजरात की मंडियों के बारे में जानकरी दी उसके अलावा दिली की आजातपूर मंडी की बात करे या तो फरुकाबाद की सातनपूर मंडी की बात करे या कानपूर की चकरपूर मंडी की बात करे या राजस्तान की जैपूर या जुदपूर मंडी की बात करे या महारास्ट्रा की पुना और मुंबड मंडी की बात कर तो इन सब भी मंडियों में आवक ठिक्था के पिछले अपते से आवक ज़्यादा है लेकिन जो आलू की दिमांड है जो आलू की खपत है जो लेवाली है वो फिछले अपते से ज़्यादा है यह प्लस पॉइंट है तो किसान भाईयों ये बात थी मंडियों की आवप और उसकी डिमांड के बारे में, और अब बात कर लेते हैं, आने वाले समय में जो बारिस का पुर्वानुमान बताया जा रहा है, उसमें MP और UP में बहुत ज़्यादा बारिस आने वाले दो दिनों में बताय जारी है, ये जो बारिस होने के बाद आलू की जो डिमांड है, आलू का जो खपत है, वो कितना बढ़ता है, जो आलू की डिमांड में खपत में बड़ोतरी होने के साथ साथ आलू के रेट में क्या सुधार हो सकता है, तो वो आने वाले समय में पता चलेगा, तो आने वाले वीडियो देखते रहे, उनमें सब जानकरी आपको, मैं वीडियो के जरीए देता रहूंगा, तो किसान भायों, आप अपना आलो बेचते रहे, आलो को पकड़ के ना रखे, यह बात बहुत ध्यान में रखे, अपने आ पीटे किसा